Hello students, this is Srishti Upadhyay, faculty of Praxis Vidyapeeth Rudhauli. बच्चों, आज के वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करेंगे first war of independence. Starting में मैंने आपको बताया था कि कैसे British East India Company India में आती है और धीरे-धीरे अपना एरिया फैलाते हुए चली जाती है। इसका मतलब कि वो लोग छोटे-छोटे राज्यों को जीतते चले जाते हैं और हमारे देश को गुलाम बना लेते हैं। ठीक है, आपने देखा था कि दो ऐसे गवर्नर जनरल के बारे में भी देखा था, Lord Wellesley and Lord Dalhousie, जिन्होंने दो नियम बनाए थे और भी राज्यों को हड़पने के लिए। कौन-कौन से नियम थे? Doctrine of lapse and subsidiary alliance. इनमें क्या था, आपको पता है कि जिस भी राज्य का कोई उत्तराधिकारी नहीं होता था वो, वो राज्य अंग्रेजों के अधीन हो जाता था। साथ ही साथ हिंदू राजा जो भी इंडिया का किंग होगा उसके पास अपनी कोई सेना नहीं होनी चाहिए, उसके ऊपर अगर कोई मुसीबत पड़ता है तो वो अंग्रेजों से मदद लेंगे। तो ये सारे इनके नियम कानून थे जिससे ये ज़्यादा दिन तक रुक करके इंडिया में शासन कर सकें और इंडिया को गुलाम बनाए रख सकें। ठीक है, तो ये तो पुरानी बातें थी जो हमने पिछले वीडियो में पढ़ रखा है। आज के वीडियो में हमको पढ़ना है बेटा रूलिंग द एम्पायर, कैसे ये धीरे-धीरे अपना एम्पायर बनाते हुए, यानी कि इंडिया में आए, सूरत में एक छोटी सी कंपनी बनाई इन्होंने, परमिशन लेकर के यहाँ के मुगलों के टाइम में आए थे ये लोग, और धीरे-धीरे क्या होता है ये फैक्ट्री के और ब्रांच बनाते बनाते फैल जाते हैं पूरे इंडिया में। ठीक है, When the British took control of India, they needed a plan to run it. जैसे जैसे अंग्रेजों का भारत पर शासन होने लगता है, जैसे जैसे यहाँ पर अपना पावर बढ़ाने लगते हैं, तो इन्हें प्लान्स की ज़रूरत होती है। प्लान मतलब क्या होता है बेटा? योजना। ठीक है, कुछ योजनाएँ बनाएँगे, कुछ नियम बनाएँगे, लोगों को उन योजनाओं में फंसाएँगे, तभी तो यहाँ पे ज़्यादा दिन तक शासन कर पाएँगे। तो इसके लिए इन्होंने बहुत सारे प्लान्स बनाए, जिसमें आपने पहले भी देख चुके हैं, एक दो प्लान्स के बारे में पढ़ लिया आपने। So they framed laws and plan the land revenue system. अब उनका अगला स्टेप था, उन्होंने कुछ नियम बनाए और उन्होंने लैंड रेवेन्यू सिस्टम बना दिया। लैंड रेवेन्यू सिस्टम मतलब क्या कि जो भी उनके अधीन में ज़मीन थी, यानी कि जो भी उनके अंडर में ज़मीन थी, उस ज़मीन का वो लोग क्या कर लेने लगे, कर लेने लगे, कह सकते हैं रेवेन्यू लेने लगे। जैसे पहले के टाइम में राजा महाराजा लेते थे, आपने मुगलों के टाइम में देखा था, दिल्ली सल्तनत के टाइम में देखा होगा, ठीक है, और नहीं भी देखे होंगे तो अपर क्लासेस में जा करके आप लोग पढ़ेंगे सारी बातों को कि पुराने राजा महाराजा जो जमींदारी प्रथा होती थी तो किसानों से कर वसूल किया जाता था। सेम अंग्रेज भी ऐसे करते थे, वो लोग भी लैंड रेवेन्यू सिस्टम लागू कर दिए इंडियंस पे, क्योंकि थी हमारी ही ज़मीनें लेकिन वो लोग कब्जा कर लिए थे।
They also establish the army, police, ठीक है, ब्यूरोक्रेसी एंड जुडिशरी। धीरे धीरे यहाँ पे आए, अपना पावर उन्होंने बढ़ाया और लैंड रेवेन्यू सिस्टम नए नए नियम बना बना करके तो कर ही रहे हैं, साथ ही साथ उन्होंने अपनी आर्मी स्टेब्लिश की इंडिया में, अपनी पुलिस बनाई, अपना जुडिशरी सिस्टम बना दिया। मीन्स क्या समझ रहे हैं आप लोग कि धीरे धीरे वो पूरा एक ऐसा स्ट्रक्चर तैयार कर रहे हैं कि इंडिया पूरी तरह से गुलाम हो गया, हम लोगों के बस में अब कुछ नहीं था। हम लोग टोटली किसके अंडर में हो गए? ब्रिटिशर्स के अंडर में हो गए, अंग्रेजों के अंडर में हो गए, ठीक है। हम लोग नहीं कर सकते, हमारे जो भी पूर्वज रहे होंगे। अब आती है बात कि कुछ लोग रहे होंगे जो कि सहते चले गए, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी रहे होंगे जिनसे नहीं सहन हुआ होगा, तो उन लोगों ने क्या किया बेटा, आवाज़ उठाई। और इस आवाज़ उठाने की वजह से क्या हुआ, यहीं से First War of Independence की शुरुआत हो जाती है, यानी कि स्वतंत्रता के लिए लड़ाई शुरू हो जाती है। तो अब हम इसको पढ़ते हैं, First War of Independence क्या है, स्वतंत्रता की पहली लड़ाई क्या है। The company rule was unjust and oppressive. सबसे बुरी बात यह थी कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसके जो नियम कानून थे वो बहुत ही अन्यायी और अत्याचारी थे। अन्यायी और अत्याचारी होने का क्या मतलब कि आप पहले ही देख रहे हैं कि जो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स था उसके अंतर्गत अगर किसी भी राज्य का कोई उत्तराधिकारी नहीं है, और उत्तराधिकारी क्या मेल उत्तराधिकारी, बेटा नहीं है, तो उस राज्य को अंग्रेज अपने अंडर में कर लेंगे, वो राज्य कम, कंपनी के अंडर में हो जाएगी, ठीक है। तो ऐसे ही बहुत ही नियम कानून थे अंग्रेजों के जो कि बहुत ही ऑपरेसिव यानी कि अत्याचारी और अन्यायपूर्ण थे। The British had introduced laws meant only for their benefit. British यानी कि अंग्रेज जो भी नियम कानून बनाते थे उस नियम कानून में सिर्फ और सिर्फ उन्हीं का फायदा होता था, इंडियंस का कोई फायदा नहीं होता था, ठीक है। Many Indian ruler felt cheated because of the subsidiary alliance and doctrine of lapse. बहुत सारे भारतीय राजा जो थे वो चीटेड मीन्स कि अपने साथ उनके साथ धोखा फील हुआ। पहले तो उन्हें नहीं समझ में आ रही थी सारी बातें, पहले तो वो लोग मिक्स हो गए कंपनी के साथ, लेकिन बाद में क्या हुआ, उन्हें चीट फील हुआ, उन्हें लगा कि हमारे साथ धोखा हुआ है। किसके नाते बेटा, subsidiary alliance and doctrine of lapse के नाते। तो आप तो जान ही रहे हैं सब्सिडरी अलायंस और डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स क्या है। ये दो नियम थे जो अंग्रेज गवर्नर्स ने बनाया था, और इन नियमों को बनाने का मेन उद्देश्य क्या था कि वो किस तरह से भारतीय राज्यों को हड़प सकें, कंपनी में मिला सकें, ठीक है, जिस तरह से पूरी तरह से उनका शासन हो जाए इंडिया पे, ओवरऑल कंट्रोल हो जाए। तो इस तरह से बहुत सारे राजाओं के साथ धोखा हुआ, बहुत सारे राजाओं के राज्य छीन ले गए, छीन ले गए वो लोग, ठीक है। आगे देखते हैं, British land revenue policies forced farmers to grow cash crops for poor returns. अब जो British, British land revenue system था, जो अंग्रेजों का ये ज़मीन से कर लेने वाला सिस्टम था, इसमें क्या था, किसानों के ऊपर बहुत अत्याचार होता था। उनसे ज़बरदस्ती अनाज तो खेती बाड़ी करवाई जाती थी, लेकिन उनसे अनाज ज़बरदस्ती ले लिया जाता था, ठीक है, उनको अपने खर्च भर का भी अनाज नहीं मिलता था।
This resulted in Bengal famine और इसकी वजह से क्या होता है, बंगाल में फेमाइन हो जाती है, यानी कि महामारी पड़ जाती है। महामारी क्यों पड़ेगी? भूखमरी की वजह से। जब वो लोग जो खेती बाड़ी कर रहे हैं, वो अनाज भी उनको नहीं मिल पा रहा है, वो भी छीन लिया जा रहा है तो क्या होगा? भूखमरी की वजह से लोग मरने लगेंगे। तो इसी वजह से बंगाल में बहुत बड़ी महामारी पड़ गई, भूख से लोग मरने लगे। फिर क्या होगा? The harshest famine in Indian history जो कि इंडियन हिस्ट्री भारतीय इतिहास में बहुत खतरनाक भूखमरी मानी जाती है, बहुत खतरनाक आपदा माना जाता है इसको, जो बंगाल में हुआ था। किस वजह से हुआ था बेटा? अनाज की वजह से। It also blocked the growth of modern industries in India and hampered the industries of Indian handicrafts and cotton textile. अब चूँकि अंग्रेज़ यहाँ पे आ गए हैं, हर एक चीज़ पे उन्हीं का शासन है तो इंडिया में जो भी न्यू डेवलपमेंट होना था, जो भी यहाँ के लोग खुद नई नई फैक्ट्रियाँ बनाते या नया डेवलपमेंट करते, कॉटन टेक्सटाइल हमारे यहाँ की बहुत फेमस थी, इस, इसीलिए तो बाहर के लोग यहाँ ट्रेड करने आ रहे थे, यहाँ यहाँ के मसाले बहुत विश्व में प्रसिद्ध थे, इसके लिए भी लोग यहाँ पे व्यापार करने आते थे। लेकिन सारी चीज़ें क्या हुई, समय के साथ साथ जैसे जैसे अंग्रेज़ों ने सारी चीज़ों पे कंट्रोल किया तो इन सारी चीज़ों पे भी उन्हीं का कंट्रोल हो गया। यानी कि इंडिया इंडिया के पास खुद का ये पावर नहीं था कि वो लोग अपना कोई चीज़ डेवलप कर सकें, खुद की कंपनी बना सकें, खुद इंडियंस डेवलप हो सकें। उन्हें क्या था, अंग्रेज़ों का गुलाम बन के रहना था, ठीक है। तो इस तरह से हमारा अस्तित्व पूरी तरह से ख़त्म होता चला जा रहा था। As unrest among Indian grew, they protested against the British rule. धीरे धीरे क्या हुआ, कुछ भारतीय लोग उठे और उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ विरोध किया। कैसे विरोध करेंगे? So protest movements occurred throughout the nineteen century in India. आप देख रहे हैं आप लोग सेवनटीन सेंचुरी में अंग्रेज आ रहे हैं और कितने टाइम तक उनका अत्याचार चलता जा रहा है, चलता जा रहा है। लेकिन एट लास्ट क्या होता है, नाइनटीन सेंचुरी में, उन्नीसवीं शताब्दी में कुछ लोग उठते हैं और विरोध करते हैं, यानी कि लोगों का एक समूह ऐसा होता है जो उनका अत्याचार सहने से मना कर देता है और वो विरोध करने लगता है। Some of important ones were the Santhal rebellion 1855। अब ये कुछ विद्रोहों का नाम है बेटा, आप लोग लर्न कर लीजिएगा। ये जो संथल रिबेलियन है, संथल विद्रोह है 1855 का, इंडिगो रिबेलियन जो कि अठारह सौ उनसठ का है, ठीक है, पबना अपराइजिंग 1873, 1873 का पबना अपराइजिंग, ठीक है, दक्कन रियॉट्स 1875 का। तो ये कुछ विरोध हैं जो अंग्रेजों के खिलाफ किए गए थे, लड़े गए थे, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे रिवॉल्ट ऑफ 1857, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह भारतीय इतिहास में बहुत ज़्यादा फेमस है और इसके बारे में हम लोग अभी पढ़ रहे हैं। सबसे पहले हम पढ़ लेते हैं you know what, ये जो बॉक्स में दिया हुआ है ये भी इंपॉर्टेंट होता है, आपको पता है हर चैप्टर की तरह, तो आप लोग इसको तुरंत कहीं नोट कर लीजिएगा, ठीक है। सत्येंद्र नाथ टैगोर, ये क्या है बेटा, एक स्वतंत्रता सेनानी का नाम है Satyendra Nath Tagore, brother of Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore जो कि हमारा राष्ट्रगान दिए हैं, आपको पता होगा ना, रविंद्रनाथ टैगोर जी ने राष्ट्रगान लिखा है। तो इनके भाई थे Satyendra Nath Tagore, was the first Indian to qualify the Indian Civil Services examination in 1864। आप इसको नॉलेज में बोल सकते हो, कहीं किसी एग्जाम में पूछ सकता है ये क्वेश्चन कि सबसे पहले आईएएस ऑफिसर कौन थे सिविल परीक्षा 1864 में जिन्होंने सबसे पहले क्वालिफाई की थी, उनका नाम था बेटा सत्येंद्रनाथ टैगोर, ठीक है। वो कौन थे? रविंद्रनाथ टैगोर के भाई थे। तो ये भारतीय इतिहास का एक घटना है और सबसे पहली बात है, इसलिए हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। सबसे पहले सिविल सर्विस में कौन आया था, किसने पास किया था? सत्येंद्रनाथ टैगोर। कब? 1864 में। अब हम अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह पढ़ेंगे, ठीक है। The revolt of 1857 marked a watershed in our colonial history. अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह है बेटा बहुत ज़्यादा फेमस है इंडियन हिस्ट्री में, क्योंकि यहीं से स्वतंत्रता के लिए लड़ाई जो थी उसका स्टार्टिंग हो गया था। It posed a serious challenge to the British Raj through there were there was general resentment against the British. और इससे क्या हुआ, अंग्रेजों का जो शासन था उसके खिलाफ यहाँ से लड़ाई शुरू हो गई और बहुत सारे लोग एक साथ विरोध करने लगे। The immediate cause of the revolt was introduction of the new Enfield rifles, rifles, ठीक है। और इस विद्रोह का मेन कारण था बेटा कि उस टाइम पे जो राइफल्स बन रहे थे, राइफल मतलब आप समझ लीजिए बंदूकें बन रही थी, तो उनमें बताया जा रहा था कि जो बंदूकों की गोली होती है, ठीक है, जो बारूद होता है, उन राइफल्स में गाय और सुअर की चर्बी यूज हो रही है, ठीक है। तो आगे, अभी आगे हम लोग पढ़ रहे हैं, इन सारी चीज़ों को कंटिन्यू कर रहे हैं। यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन के कुछ क्रांतिकारियों का फिगर दिया हुआ है, आगे हम इनके बारे में पढ़ेंगे, बट फिगर मैं आपको यहाँ बता दे रही हूँ। देख लीजिए, मंगल पांडे जी हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल था, ठीक है। बहादुर शाह जफर हैं मुगल शासक, रानी लक्ष्मीबाई, ठीक है, रानी लक्ष्मीबाई का भी बहुत मेन रोल रहा है, बहुत ही बहादुरी से लड़ी हैं ये हमारे कंट्री के लिए। तो ये अठारह सौ सत्तावन के कुछ महान क्रांतिकारी हैं, इनका यहाँ पे फिगर आपको देखने को मिला है। तो बेटा जो ये रिवॉल्ट ऑफ 1857 है ना, आपसे कोई पूछे फर्स्ट वार ऑफ Independence कौन है, ठीक है, क्या है, तो फर्स्ट वार ऑफ Independence जो है ये आपका यही अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो है, इसी को फर्स्ट वार ऑफ Independence कहा जाता है, क्योंकि अंग्रेजों के खिलाफ सबसे पहले लड़ाई यही लड़ी गई थी।
आगे देखेंगे अब क्या हुआ, ये जो राइफल्स की वजह से ये विद्रोह शुरू हुआ था। Rumours spread among soldiers in Calcutta that the cartridges of the rifle were greased with the animal fat. अब ऐसा अफवाह फैल गया, ठीक है, सिपाहियों में ऐसा अफवाह फैल गया कि जो कहाँ के सिपाही, कलकत्ता यानी कि कलकत्ता जो कोलकाता है वहाँ के सिपाहियों में ऐसी अफवाह फैल गई कि जो राइफल्स हैं उनमें जानवरों की चर्बी यूज हो रही है, ठीक है। तो राइफल्स को लोग पहले उसका जो बारूद होता था बेटा उसको मुंह से काटते थे, ठीक है। अब ऐसा अफवाह फैल गया कि उस सारे राइफल में क्या यूज हो रहा है, जानवरों की चर्बी। जानवरों की चर्बी से क्या हुआ, हिंदू धर्म के लोग भी प्रभावित हुए और मुस्लिम धर्म के लोग भी प्रभावित हो गए। This hurt the religious sentiments of the Hindu and Muslim soldiers. इससे जो हिंदू धर्म के सिपाही थे साथ ही साथ जो मुस्लिम धर्म के सिपाही थे, दोनों धर्म के लोग क्या हुए, प्रभावित हुए। अलाइक ऑन 29 मार्च 1857, 29 मार्च 1857 को Mangal Pandey, a soldier of Barrackpore, Barrackpore के एक सिपाही, कलकत्ता के पास बैरकपुर है बेटा, वहाँ के एक बहादुर सिपाही मंगल पांडे और साथ ही साथ और भी लोग थे, उन्होंने क्या किया, इस कार्ट्रिज को यानी कि ये जो, अ, राइफल था इसमें जो कार्ट्रिज यूज हो रही थी उसको चलाने से इन्होंने मना कर दिया। सबसे पहले यहीं से विद्रोह की स्टार्टिंग होती है। As a result he was executed. परिणाम ये होता है कि उनको क्या किया जाता है, एक्सक्यूट कर लिया जाता है। This triggered his comrades to revolt against the British. और इससे लोगों में बहुत ही ज़्यादा, अ, कह सकते हैं कि विद्रोह की ज्वाला भड़क उठती है, लोग और भी ज़्यादा भड़क जाते हैं। Later on 10 May 1857 a revolt broke out among soldiers in Meerut. बाद में क्या होता है, 1857 में सिपाहियों में फिर से एक बार, अ, विद्रोह होता है, बहुत ज़्यादा ल-, लोग लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। They march to Red Fort in, in, uh, Delhi and, uh, declared Bahadur Shah Zafar the Mughal emperor as their king. अब क्या होता है, वो दिल्ली के लाल किले पर मार्च करते हैं यानी कि परेड करते हैं और जा कर के बहादुर शाह जफर जो कि एक मुगल शासक था उसको अपना राजा घोषित कर देते हैं, यानी कि इंडिया का ही रूलर था, ठीक है। अब उसको अपना राजा बना लेते हैं, ऐसा करते हैं। अ, ये विद्रोह का मेन कारण था। Soon after the rebellion spread to Kanpur, धीरे धीरे ये विद्रोह कानपुर, आगरा, इलाहाबाद और बहुत ज़्यादा सारे जगह पे, अ, नॉर्थ एरिया में भी फैल जाता है। Then onwards the revolt no longer remained a sepoy or soldiers mutiny. धीरे धीरे ये जो विद्रोह था बहुत ज़्यादा देर तक कंटिन्यू नहीं रहता है बेटा, लेकिन आग तो धधक उठी है, लोगों के मन में ये भावना तो जग ही गई है कि अब हमको नहीं ज़्यादा दिन तक गुलाम रहना है।
Deposed rulers also joined and revolt because many lost their kingdoms under the doctrine of lapse. अब क्या होता है धीरे धीरे और भी सारे रूलर्स जो अलग अलग किंगडम्स के थे, वो लोग भी एक साथ मिलने लगे, क्योंकि क्योंकि बहुत सारे राजाओं ने, बहुत सारे राज्यों ने अपने राज्य हार गए थे। कैसे हार गए थे? Because of doctrine of lapse doctrine of lapse जो नियम बना था, उसके तहत अंग्रेज़ों ने बहुत सारे राज्यों को हड़प लिया था ना। तो इस तरह से सारे रूलर्स क्या होते हैं, इकट्ठा हो जाते हैं और अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ने की सोचते हैं। Some leaders of the revolt were अब इस क्रांति के अठारह सौ सत्तावन का जो रिवोल्ट है, इसके कुछ नेता हैं, जैसे कि नाना फडणवीस, ठीक है? नाना फडणवीस, तात्या टोपे, बख्त खान, बेगम हजरत महल, रानी लक्ष्मीबाई। तो कुछ महान नेता हैं इस विद्रोह के, जिनका नाम मैंने आपको बताया। Rich landlords and Talukdars of Awadh joined the revolt because they too lost their lands to the British. जो धनी जमींदार थे, जो तालुकदार थे अवध के, वो लोग भी इस क्रांति को, इस विद्रोह को ज्वाइन कर लेते हैं क्योंकि अंग्रेज़ों ने उनकी भी ज़मीनें छीन ली थी। अब आप समझिए, इस विद्रोह का शुरुआत कहाँ से हुआ? राइफल की वजह से शुरू हुआ। उसमें जो कार्ट्रिज यूज हो रहा था, वो उसमें जानवरों की चर्बी यूज हो रही थी, है ना? तो सबसे पहले मंगल पांडे ने मना किया, मंगल पांडे को उसकी सज़ा मिली और सिपाहियों में और भी ज़्यादा विद्रोह हुआ, लोग और भी तैयार हुए। बहुत सारे राजा ने साथ दिया, राजाओं ने साथ इस नाते दिया क्योंकि उनके भी राज्यों को हड़प लिया गया था। फिर लैंडलॉर्ड्स एंड तालुकदार्स भी साथ देना क्योंकि उनकी ज़मीनों को अंग्रेज़ों ने हड़प लिया था, ठीक है? तो इस तरह से एक यूनिटी बन रही है। धीरे धीरे क्या हो रहा है, इंडियंस में यूनिटी हो रही है। Poor peasants also rebelled because they bore the brunt of huge taxes. गरीब किसान जो थे वो भी ज्वाइन कर लेते हैं इस रिवोल्ट को क्योंकि उनकी भी, उनसे बहुत ज़्यादा टैक्स लिया जाता था, उनके ऊपर बहुत अत्याचार किया जाता था। The British used great force to suppress the revolt. अब जो अंग्रेज़ थे इन्होंने बहुत ज़्यादा बल लगाया इस रिवोल्ट को रोकने के लिए, इस विद्रोह को रोकने के लिए उन्होंने उन्होंने बहुत ज़्यादा फोर्स लगाया। The revolt ultimately ended when Bahadur Shah Zafar was exiled to Rangoon, now Yangon in Myanmar. और ये विद्रोह बेटा अपने आप खत्म हो गया, तब खत्म हुआ जब बहादुर शाह जफर, जिसे सिपाहियों ने अपना राजा घोषित किया था, ठीक है, यहाँ पे ऊपर, तो उसको कैद कर लिया जाता है रंगून में, ठीक है, जो इस समय म्यांमार में है, यांगून भी जिसे कहा जाता है, वहाँ पे जब उसको कैद कर लिया जाता है उसी टाइम पे ये विद्रोह खत्म हो जाता है। This brought the Mughal dynasty to its end. और यही टाइम है, लास्ट मुस्लिम रूलर आपसे कोई पूछे तो आप बता सकते हैं बहादुर शाह जफर। बहादुर शाह जफर को जब कैद किया जाता है उसके बाद फिर कोई रूलर नहीं हुआ, मुगल वंश का कोई भी रूलर नहीं हुआ। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि एक क्वेश्चन बन जाता है, who was the last ruler of Mughal dynasty, या ओवरऑल जो किंगशिप प्रणाली थी, ये जो राजा वाली प्रणाली थी, सबसे लास्ट रूलर कौन था अंग्रेजों के पहले तो बहादुर शाह जफर। इसको जब कैद किया जाता है उसके बाद फिर कोई नहीं होता है, ठीक है, और यहीं से विद्रोह भी खत्म हो जाता है।
ठीक है, तो आगे देखते हैं। However the revolt left a lasting impact on British rule in 1858। The Queen's proclamation brought India directly under the British crown. ठीक है, इसके बाद क्या होता है, क्वीन, वो जो क्वीन एलिजाबेथ थी, तो उस तरह से क्या होता है, बहुत बुरा असर पड़ता है। वो क्या करती है, इंडिया में पूरी तरह से ब्रिटिशर्स के द्वारा कब्जा करवा लेती है। The revolt of 1857 was referred to as Sepoy mutiny, mutiny by the British because they considered it to be a rebellion by a group of miscreants. अभी अठारह सौ सरा-, अ, अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति होती है, इसे सिपोय, अ, म्यूटनी का दर्जा देते हैं अंग्रेज, ठीक है, क्योंकि ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये जो विद्रोह था वो ग्रुप ऑफ पीपल, बहुत सारे लोग मिलकर के करते हैं। Indian national leaders however called it first war of independence. जो भारतीय स्वतंत्रता सेनानी है, भारतीय लोग हैं, वो लोग तो इसे क्या बोलते हैं बेटा, इसे कहते हैं, अ, स्वतंत्रता का पहला युद्ध, ठीक है। और they cherish its memory as a fight for freedom and, uh, from the British rule. और हम लोग इसे इस रूप में मानते हैं कि अंग्रेज़ों के खिलाफ ये पहला युद्ध था और बहुत खुशी मनाते हैं, इसके नाते हम लोग खुश हैं, जबकि अंग्रेज इसे कुछ और नाम देते हैं, mutiny sepoy. They celebrated its leaders martyrs from freedom struggle. और हम लोग अपने स्वतंत्रता सेनानियों का धन्यवाद भी करते हैं और उनके लिए सेलिब्रेट भी करते हैं अलग-अलग डे को, और अलग-अलग लोगों की जयंती होती है उस दिन हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। ध्यान दीजिएगा बेटा, इस अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को अंग्रेज जो हैं वो सिपाही विद्रोह कहते हैं। सिपोय म्यूटनी जो वर्ड दिया हुआ है इसका मतलब होता है अठारह सौ सत्तावन का सिपाही विद्रोह, जबकि भारतीय लोग क्या कहते हैं इसको, भारतीय लोग इसको रेफर करते हैं फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस। तो इस तरह से हमारा ये चैप्टर ख़त्म हुआ। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम लोग नेक्स्ट इसका पीडीएफ मैं आपको सेंड करूंगी और वीडियो लेक्चर में आपको चैप्टर नंबर 17 भेजूंगी, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो के साथ, नेक्स्ट चैप्टर के साथ। अभी के लिए बस इतना ही। आप लोग इसको रिवाइज करिएगा, कहीं भी कोई प्रॉब्लम होगी तो पूछ लीजिएगा, ठीक है बेटा। Thank you.